Welcome student, मैं Hrithik Sharma MBBS fourth year student. तो मैं आप सभी स्टूडेंट को इस वीडियो में नीट से रिलेटेड एक बिग एक बड़ी अपडेट आ रही है और उसी के बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो आप सभी स्टूडेंट्स को पता होगा कि इस बार ऑल इंडिया कोटा के 50% सीट्स में ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के रिजर्वेशन का जो बढ़ा दिया गया है, ओबीसी का 27% और ईडब्ल्यूएस का 10%। उसके बाद जो ईडब्ल्यूएस के बताया जा रहा था कि ईडब्ल्यूएस का जो क्राइटेरिया है रिजर्वेशन का वो चेंज किया जाएगा और बहुत सारी मीडिया में बताया जा रहा था कि उनकी इनकम सिक्स लाख से कम हो तो ईडब्ल्यूएस में रखा जाएगा, जिससे बहुत सारे स्टूडेंटों के मन में ये डाउट आ गया था कि हमारा ई ईडब्ल्यूएस का जो रिजर्वेशन है वो छीन नहीं लिया जाए हमसे। लेकिन अब क्या हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट में केंद्र सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उन्होंने फ़ाइल दायर की है और उन्होंने ये बोला है कि कोई भी नियम चेंज नहीं होंगे ईडब्ल्यूएस का, और यदि चेंज होते हैं तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि आपका जो रिजल्ट है वो भी आ चुका है और हर कैटेगरी वाइज वो है उसकी रैंक डिसाइड हो चुकी है। यदि ऐसे चेंज करते हैं तो बहुत मेजर प्रॉब्लम होगी। लेकिन अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने मना कर दिया है कि कोई भी रिजर्वेशन में क्राइटेरिया चेंज नहीं होगा। हाँ, उसकी हियरिंग हो सकता है सिक्स जनवरी से पहले स्टार्ट हो जाए और आपकी काउंसलिंग है वो सिक्स जनवरी के बाद ही स्टार्ट होने वाली है। तो आपके लिए ही गुड न्यूज़ है और यही बात है कि ईडब्ल्यूएस का कोई भी क्राइटेरिया चेंज नहीं होने वाला है। तो यही इन्फॉर्मेशन थी और आज के लिए इतना ही। I hope ये वीडियो पसंद आई हो। ये वीडियो पसंद आए इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी रील अपडेट समय समय पर प्राप्त हो। जय हिंद, धन्यवाद दोस्तों।